सीएम के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से ईडी दफ्तर में पूछताछ की जा रही है। इससे पहले पंकज मिश्रा को ईडी ने दो बार समन जारी कर दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन वो स्वास्थ्य कारणों का हवाला देकर ईडी की पूछताछ में शामिल नहीं हो रहे थे। बता दें कि पंकज मिश्रा से पूछताछ के लिए ईडी ने दो बार समन जारी किया था और 8 जुलाई को ईडी ने पंकज मिश्रा और उनके करीबी कारोबारियों के यहाँ छापेमारी की थी। छापेमारी के बाद पंकज मिश्रा, दाहू यादव, बच्चू यादव और निमाई शील को ईडी ने पूछताछ के लिए समन जारी किया था। समन मिलने के बाद दाहू यादव, बच्चू यादव और निमाई शील पिछले चार दिनों से ईडी दफ्तर आ रहे थे, लेकिन बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हो रहे थे। लेकिन आखिरकार तीसरी समन जारी होने के बाद पंकज मिश्रा ईडी दफ्तर पूछताछ के लिए पहुंचे, जहां उनसे पूछताछ की जा रही है। तो jharkhand के निलंबित IAS Puja Singhal को जमानत के लिए अभी और इंतजार करना पड़ेगा। ईडी के स्पेशल कोर्ट में जमानत याचिका पर मंगलवार को सुनवाई हुई, जिसमें सुनवाई की अगली तिथि 26 जुलाई निर्धारित की गई। सुनवाई के दौरान दाखिल चार्जशीट की सर्टिफाइड कॉपी की मांग पूजा सिंघल की तरफ से की गई। 27 जून को पूजा सिंघल ने अधिवक्ता के माध्यम से ईडी के स्पेशल कोर्ट में जमानत के लिए याचिका दाखिल की थी और पूजा सिंघल की याचिका पर ईडी ने 12 जुलाई को रिज्वाइंडर कर जवाब दिया था। बता दें कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूजा सिंघल के खिलाफ 11 मई को ईडी ने प्राथमिकी दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी के बाद ईडी ने रिमांड पर लेकर 14 दिनों तक उनसे पूछताछ की थी। अधिक जानकारी के लिए संवाददाता राजेश हमारे साथ जुड़ के। रांची से jharkhand की निलंबित IAS Puja Singhal को जमानत के लिए अब बात करें तो अभी और इंतजार करना होगा। हालांकि इस मामले में सुनवाई भी हुई है, क्या पूरी जानकारी मिल पा रही है इस खबर को लेकर?
जी बिल्कुल, आपको बताना चाहेंगे कि आज जो पूजा सिंघल का था उस उनका आज तारीख था और ये जो न्यायालय की तरफ से और कुछ समय मांगा गया है और 26 जुलाई का समय आज तय किया गया है। अगली सुनवाई जो होगी पूजा सिंघल मामले में उसमें 26 जुलाई होगी।
जी।
वहीं बात करते हैं ईडी ऑफिस की, तो ईडी ऑफिस में अभी 10:45 से लेकर के अभी तक लगातार साहेबगंज के जो बरहेट jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक प्रतिनिधि हैं उनका इसी ईडी दफ्तर में पूछताछ हो रहा है और दाहू यादव जो व्यवसायी है, पत्थर व्यवसायी, उन्हें भी आज आना था, लेकिन उन्होंने अधिवक्ता के माध्यम से आज नोटिस दिया कि उनकी मां की तबीयत खराब है, इसलिए वो नहीं आ सकते हैं।
जी। जी।
आपको बताना चाहेंगे कि पिछले चार दिनों से लगातार ईडी के द्वारा इन लोगों से पूछताछ की जा रही है और उसी के मद्देनजर आज पंकज मिश्रा इसी ईडी दफ्तर में है और लगातार उन लोगों से पूछताछ हो रही है।
जी।
अब देखना होगा कि शाम तक क्या कुछ निकल के आ रहा है, क्योंकि पिछले चार दिनों में जो ईडी ने जांच पड़ताल की है और पूछताछ की है, उससे यह संभावना जताया जा रहा है कि कहीं ना कहीं इन लोगों के कुछ और क्लू निकलेंगे और कुछ खास रिजल्ट निकल कर आएगा।
जी। जी।
जी।
बिल्कुल, आप नजर बना रखिए, अपडेट राजेश हम आपसे लेते रहेंगे। तमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया।